पंजाबिस्तान दी जानिबतों डाक्टर नरिंदर सिंग कपूर जीदी किताब तर्क वेद विच्चों पंजमी रचना औरत दी आजादी औरत नू गुलाम रखन लई सदियातों मनुख बड़े बरीक सूखम चलाकी परे अते मिठे हत्यार वर्तदा रहा है इना हत्यारा दी निरंतर वर्तो कारण औरत ने शिकार होन नो आपना दुरपाग समझन दी बजाए आपनी होनी समझना शुरू कर दिता है अते नतीजा एह होया है के औरत ने आपना जीवन ही ओना लिहां उते टाल लिया है के मर्द वल्लों औरत नू गुलाम बनाए जान दे अमल विच किसे मुश्कल दी था आनांददा एहसास होवे उदारन वजों केहा जानदा है के पतनी पती नाडों मदरी होनी चाहिदी है ओ पती दे मुकावले काटपड़ी लिखी होनी चाहिदी है ओ उमर वेच पती नाडों छोटी होनी चाहिदी है ओ सरीरक पक्खों वी पती नाडों वद तगडी नहीं होनी चाहिदी पतनी आर्थिक पक्षों नीमे टबर विच्चों लेनी चाहिदी है शरम औरत दा गैना है औरत नू तीमी आवाज विच बोलना चाहिदा है औरत नू कार विच रहना चाहिदा है उसनू अपनी नजर नीमी रखनी चाहिदी है उसनों निमर्ता दा प्रक्टावा करना चाहिदा है अते उस विच त्याग अते खुर्बानी दी पावना होनी चाहिदी है इमें ही संजम संकोच आद गोन सलाहे जांदे हन उपरोकत सारियां गल्ला असल विच ना अतां गोन हन अते ना ही इना दा औरत नाल कोई तरक संगत संबन्ध है साचता ए है के उपरोकत सारियां गल्ला ओ शर्ता हन जेडियां औरत नू मर्द नाल रिष्टा गंडन अर्थात व्याग करवाउन लई मननिगा जरूरी हन तां के मर्द वलों औरत नू अपने अधीन करन दे राविच किसे विरोत आदा सामना ना करना पवे लम्मा कद वड़ी उमर वदेरे शक्ती शाली डील डॉल उच्ची रोब परी आवाज उचेरा डबर वदेरे विद्या आकड मान अते अंख आद अजेहे लच्छन सुते सिद मर्द नू औरत दे मुकाबले हर पक्खों वदेरे शक्ती उचेरा रुत्बा अते महत्तव परदान कर दे हान छोटी उमर बार को मन फिरन उते पाबंदी कारण अते अग्यानता विच विचरदी आउरत नू अधीन करना बड़ा सौखा होंदा है अगों एही आउरत अगली संतान अते विशेश करके तियान नू एनना सुजाईया होई या लिहां उते पाल दी होई मर्द वल्लों औरत दे कीते जान वाले शोशन विच खुशी खुशी सहाई होंदी है आज तक पुर्ष ही औरत नू छट दे आए हन करों कड़ दे रहे हन पर जदों कोई औरत पुर्ष नू तिलांजली दिन्दी है ता मर्द आपना सरीरक मानसिक सब परकारदा संतुलन गवा बैठता है पारती समाज विच पामे औरत किसे वी तरमना संबंदत है उस दी समाजी किस्तिती हिंदू तरम दिया पाईया लिहां उते ही उसरी होई है इस्लामी समाज विच इस्तरी दी हालत वदेरे तरसी होग है क्योंके उसनू बुरके दी चल दी फिर दी जेल विच विचरना पैंदा है औरत नू खिस्मत अते अगले संसार दे वादे करके संगर्श दे रा उते आउन ही नहीं देता गया जात पात ने औरत दी खुलामी नू पक्या किता है औरत व्या नहीं कर दी औरत नाल व्या किता जानता है पुग लिक तोर उते वी औरत जेस थां समाज जां इलाके वेच जाम दी है अपनी बहुती जिंदगी उती ही गुजार दी है औरत नू घुलाम बनाउन दे होर वी कई टंग वरते जान दे रहे हन औरत दे माँ बननू ते बहुत जोर दिता गया है अते उस दी मुक्ती नू उस दे पुत्तर नाल जोर दिता गया है उस नू अपनी जिंदगी दार सब तों चंगा हिसा गर्ब दियां अती मुश्कल जिम्यवारियां विच ही गुजारना पेंदा है जदों ओ एस पासे तों वेली हुंदी है तां ओस सकोल आपना कोज भी नहीं हुंदा बच्यां दी पच्छान भी पिता दे ना नाल ही हुंदी है एस स्थिथी विच आस किती जांदी है के औरत माद रूप विच आपने आपनों मिठा दे वे औरत किसे जायदा दी मालक नहीं बनन दिती गई एसे लई संकट कालिन स्थिथी विच उस कोल सिवाए अपने सरीर दे कोज हुंदा ही नहीं एस लई ओ एसे नू वरतन वे चन लई मजबूर हुंदी है पुर्ष जवानी विच सब तों वदेरे उन्ती करदा है जदों के औरत दा सब तों वद शोशन जवानी विच ही हुंदा है उसनू मुढ मुढ गरवती करके मर्द ने औरतनू अजादी दा संकल्प ही ग्रैन नहीं करन दिता छोटी उमर विच व्या असल विच मर्द वलों औरत उते अपनी जकड बनाई रखन दा एक उपराला सी किसे फैसले विच क्योंके औरत दी सला लई ही नहीं जान दी ये परचारया गया के औरत अते अकल दा आपस विच कोई संबंद नहीं अर्थात वपार अते राजनिती विच औरतों किसे से अनबदी आस करनी वियर्थ है सोचवान औरत मर्द लेई एक चनवती हुंदी है वद पड़ी लिखी औरत पती लेई एक समस्या हुंदी है होन जदों स्तिथी बदल रही है पूर्ष लई औरत नाल रिष्टे दे हर खेतर विच समस्यामा उपजरिया हैं जित्थे वी प्रमप्रागत लीहा नू औरत ने उलंगन दा यतन किता है समुची मर्द जात ने उस उते दूशन लाए हैं जेडे असल वेच मर्द दी आपनी डामा डोल स्तिथी दा ही प्रगटावा हुंदे हन औरत दियां कई नमिया समाजिक वनगियां दा समाज वेच परवेश होया है जिमें विद्वा तलाग शुदा अनव्याही आद ए सारियां वनगियां मर्द दे मुकाबले औरत नू निमा दसन दे यतन हन अजेहे होर वी अनेका असाधन हन जिमें पत्नी पती नू तुसी केंदी है जदोंके पत्नी नू तू केंदा है इमें ही सालेदा दरजा देवर नाडों निमा है औरत कमरे विच आवे तां पती नहीं उठदा जदों के पती दे और उत्ते पतनी तों उठ खड़े होन दी आस किती जान दी है औरत ली वरती जान वड़ी शब्दावली भी नीमी पदर दी होन दी है ब्राती बनना हुवे तां मर्द बनेगा पर जे किसे दे मरे दा पोग होवे तां एस कारजली औरत जावेगे जे पती पतनी एक ही दफतर विच कम कर दे हन तां किसे न किसे बहाने पुर्ष औरत दे मुकाबले आपनी तन्खा नूँ वदेरे अस्थापत करेगा पुर्ष औरत नाल मखोल कर सकता है पर औरत नू ए आग्या नहीं पती दी मौत उबरंत जायदा दी मालक औरत नहीं बन दी उस दा पुतर बनेगा अर्थात औरत एक मर्द दी थां दूजे मर्द उते निर्पर हो जावेगी पुर्ष दा मन प्रचावा करोंबार अते बहुत महिंगा होंता है जदों के औरत लेई ए अवसर किसे त्योहार जान रिष्टेदारी विच किसे व्यास हमे ही उपजदा है मुंडे गलियां विच कई खेड़ां खेड़ दे हन कुडियां करां अंदर गीटे खेड़न तक सीमित हो जादियां हन कुडियां लेई खुली तुप अते खुली हवा वर्जित रहियां हन असलियत ए है कि समुचे पारती दर्शन विच अते सारे तर्मा विच और दी आजादी दा संकल्प ही नहीं उसरे अंग्रेजां दे ओन नाल आजादी दा संकल्प प्रापत होन मगरों ही इस संकल्प दियां संबावनावा उजागर होनियां संबव होनियां हन बहुत सारे खेतना विच आउरत ने कुछ आजादी प्राबत कीती है पर उस दी समुची स्तिथी विच बोती तवजिली नहीं आई हाँ होन पुर्ष दी ताना शाहिनू वंगार जरूर पैन लग पई है बहुत बहुत शुक्रिया जी